नमस्कार शिवकाल या सद्रात स्थिल शिवकालीन ग्राम व्यवस्ता या पहल्या मालिके मदील आच्चा हां अठवा वीडियो आए या वीडियो शार्शक आहे शिवकालीन ग्रामिन अर्थंव्यवस्ता याचा आधी चा मागिल साथ विडियो मदे आपन शिवकालिन खेडे गाव, शिवकालिन ग्राम रचना, शिवकालिन गाव गाडा, शिवकालिन आय वेवस्ता, शिवकालिन जातिवार लूक वस्ती, असा शिवकालिन गावाचा संदरबाद वेगवेगले बाबीन शिमाहिती लराव्ण शिवकक्रम होस कौनरी। भूस जिस्व कॐलों को वरकतों करये दनाना नtonylazung जांता में में betegना सब्सक्रावरा जाउं कश्पांको भूस्त ऊंक्रम्राणWow बढ़ी मुवधिकोर्ट पसक्राइब शिवकाल ग्राम इन बदल ग्राम अर्थ वेवस्ता नहीं मीजेवाश्व काल खंडा बदल विच्षार हेला जातऊ अर्थे व्योष संकितली जात अधिश्वकाल आजिनेव अर्थ हमालगी कि यह विश्वकाल साइब्स पसंधान पर राज्या चा अर्थविवस्तेशी महिती संगितली जाते। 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 पंसाइती, गोट सभा, त्याना तर्वेक वेगले न्याती सभा। यंचा दारे गावाचा लोक जीवन पूर्ण पने नियंतरित केला जातासे। बर्चा अर्दी जातासे, च्छक्वता राजा सस्ग्या दाद मागाला जाईचे गरत भासत ना से। राजा कले दाद मागयला जरी मुद्धा गेला को एका तर्वेक वे राजा परन पौसली। तरी देखिल राजा गावाचा गोच सब आसल जो निर्ने देद आसल त्या निर्ने आलाज उसलूं धरतासे मनजे शेवटी गावाचा लोक जिवनावर गावाचा सबेचा ग्राम सबेचा मती जात सब आसल लोक सब आसल गोच सब आसल नाथी सब आसल पुन्ती आसल आसल अच्छा मुड़ेपन गावाद चा अर्थकारन नियंत्रित करने साथी गावाला मदद होता से अजुन एक वीचार केला तर ही खेडी होती ही खेडी स्वता मदे स्वयंपुर्णा आसली तर ही एक मेकंची जोडलेली नहोती और याषी खेडी स्वियंपुर्णा नियुक्ता इटी मेकंचा शीवेल ऐए शीव तैंची लागु नाइए ऑक त्योग्त परस नियुक्त प्रत्तिक का घलेगवाचे आर्थकारन वेगवल होता तेंचे ृत्पना ची सादना वेगवल आगे थेंचे कावामोह। बाल्ये जादो ते तैंह डुआ राजकेई दुरुष्टिया, सामाजिक दुरुष्टिया, प्रशासनिक दुरुष्टिया, एक संदा असुन देखिल, एका स्राज्याचा भाग असुन देखिल, साध्या सुद्या, ग्रामीन, हस्त व्योसदिंदि आपन मनुशक्तो अशा सु संगटित आर्थय व्यवस्तेच ही खेडी गाव होती ते एक उत्तम उधारन बंदलीली होती शिवकाल खंडा मदे या काला मदे गाव ची होती ती गाव सवरक्षना साथी आनि आर्थिक व्यवराचा बाप्ति मदे राज्यावर आउलंबुन नहुती क्यों दुसरे गावर आउलंबुन नहुती प्रत्यक खेडेगाव स्वताचा सवरक्षनाची व्यवस्ता आनि स्वताचा उत्पनाची व्यवस्ता स्वताज करता से तेमने प्रत्यक खेडेगावाचा आर्थकारने स्वतामदे वेगला आर्थकारना से त्याचा वर दूसर्या कुट्ला ही बाहेर सा घटक प्रभाव पारूशा कर ना से यह चा मूलेज प्रतेक गाव करेची गर जी स्थानिक पातली वर पुर्णा होता से देनन दिन उपजीवी किचीजी साधने लागता से त्या गावातले गावाता ज मिलता से फार फार तर मोठा व्यापार कोनाला करेज आसेल ता अठड़ी बाजरा सटी कस्बा नहीं तर पेट या सरक्या मोठा गावान मदे लोग जातासाद पन त्याही कोष्टी कोची तर गरतासाद बहुतेक सगलया सर्वसामान या गर्जा गावा मदे पूर्ण करेल असे हे शिवकालिन ग्रामीन आर्थकारन होता मात ये शिवकालिन ग्रामीन आर्थकारन जर आपने विचार करेजा मनला तर दोन घटकान वर अउलंबुन होता पहली गोश्ट मंजे शेती, करन शेती हाथ गावाचा खेड़े गावाचा त्या काला मदे उत्पन्नाचा मुख्य स्त्रोथ होता गावात ले अंशी ती नववर्टक के लोग संक्या ही शेती वर्च आउलम बोन होती कि वह शेती आजानी उद्योग दंदे करता से त्या गावाचा अर्थकारनाचा पहला घटक जो गावाचा अर्थकारनाचा कना होता तो मंजे शेती अनि दूसरा जो घटक होता तो मंजे गावा मदे जे चोटे मोटे हस्ते व्यावसाई सालत आसाथ कि छोटे मुडे व्यापर्सालता से जह करागिराशत करागिराशत कमा हल्या कि व्यापार अख रोत धिते परना अने सार्थ रोत। शेती जा विचार कराई जा मनला, तर लोकांचा चरीत अर्थाच शेती हेज एकमेव साधन होत, गाउचे सर्वा आर्तिक व्यावर मागासी मेवे मैंला प्रामने शेती शी निगडित होते, वेग वेगला विबा गातिल, वेग वेगले लोक, मक्ते वतंदार आसोत, मिरासद आजादा रासो, उपरे आसो, आलुते दार बलुते रासो, ये कुटलिया कार्ना नी शेती शी संबन्धित व्याउसा एके वा उध्योगावर शवता चाजीवन व्याखन करत होते。 त्या मुढ़ा शेती चा अर्थकार्ना वर फार मोटा फरक परतासे. अधी ही शेती ही होती गाव करीे अपले अपले शेती Bug financing video के अनि सामाईग पद्धा कि मदे गावा अमादे जी सामाईग जमिन आसेल figur परीक जमिन आसेल ऐसेल गावा तिल शर्वां चा सामाईग मलकी च से आसे त्यासे बरोबर गावा उमयदे आज नहीं कही प्रकर्च जमनी आडऊने जसे की इनामी जमनी आसे कि कोनला राजय नहीं आम दिलाएक कि आज न कही कारणा ने ख़दया वक्तिला जमनी इनाम आइक मिराशी जमेनी जला आपनमानभण मतोख की मुल सेदकरी जह जमेनीचे मालक नत्याचा जमेनी आने उपरे आजमेनी मनेजे बहरु यहं जह उपरे लोग जमेनीच धाय? यह जमीन काली पांतीन तीन प्रतीरी प्रकार पार अच्छी आजित थे प्रकार वायेख जरी आच्छी जीडवेगर लेुटरी प्रामान टेचा सटी वापरला जाता से। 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 आता सटी वापरला जाता से याता सटी वापरला जाता से। करना इते जन्तेवरान ने होतना होता जन्ता सवता ठरवत होती यहीं राजय लगाती जमीन ल cardiया लागवडी कहले है अन्य हमोड़ा कर देत हैं राझे चाहाता है कि स creator shakytis तरवता से शक्क्ये तो जनते वर सक्ति केली जातना से ही रहेतवारी पद्दत इस एक मोठा आपन मनुशक्त की वाइसिष्ट होता जया चैसा छतरपधी शिवाजी महरादान ना जनते में लोप्रिय होने में में मोठा हाथबार लाग लग लेला पन जरी रहेतवारी सपने अर्था कारणा मुझे कदी रोग राही आईची, कदी शत्रूचा मुल्खातले सैनी कुन पिक कापुन जालूं टाकाईचे आशा आनेक समझ सेया सिदकरेंग समर होते है त्या मुलों शेती करना देखिल सोही चा नवता और सोप देखिल नवता त्या कदा मादे जेवा सगेगडे महराष्टा मादे आराजयक माजला होता सात त्यान युद्ध होतो होती, मुलु कोसड पढले होते, लोग गाव सोडून जात होते आशा परस्तिती मादे शेती करना ने शेती मदू उत्पन वाड़ाउना सोपी गोश्ट नहुती, त्याचा गावचा आर्थकारना अरपन परना मोटा से त्याचा नंतर बागायत जमिनी पेक्षा, जिरायत जमिनी जा प्रमान जासता आसले आमोले देखिल शेती मदूं जे उत्पन न मिला था से त्या उत्पन हे पोर्ड भरन्यापूर्तस मिलातासे जेम्तेम सगलेंचे सगला भागों पोड बरला दोन वेलचे खायलाई मिलाल तरी फार जाला आशी त्या काला मदे शेती ची परस्तिती होते शेतकरने जासता कष्ट करावे लागत होते आजुनेक त्या पर शिवकालें काला खंडा मदे आपन गोश्ट विचारात गेत नहीं जाचा मुले शेती वर परना मौत होताने राज्यास आणि गावाचा दोनी चा आर्थकारन डासला होता ते मंजे गावा मदला जो तरुन वर्ग होता तो मोठया प्रमाना मदे लश्करा मदे सामील होता अपले लासा सांगितला जाता कि मरेटेंचा लश्करे शेतकरेंचा लश्कर होता चार मेने मदे पवसलिय करुँछ उर्फलेले दिवस और अहली आठ मेने लोग ुटाअँ मनὐ गवां मदे दीवस उपलबद पड़्त ना भन होत ना इन्हें वृफ λोघाआ उपलब लर्त ठीचा पैद的话 निटे दूलाएु USB परिणाम नाशावलेला काया होता से कि अपलेला सरकारी मददी चाहा आपेक्षास्ते मांज आपन बगतो कि अपलेकर आत्ता चाहा कड़ामाद एक ठीकानी वादा लाल पिकनाईशी जाली बुकम पजाला रोग राई जाली अजुन काय जाली दुषकला पड़ लाते सरकार क कहा आए करता शेतकर ना मदद देता आज आपन भौकत सरकार सपशिडिवी बगतार साथी नांगर ट्रक्टर काई विकात गया हुआ जे सोईना उती सरकार ने कदी ही गावाला कुटली मदद के लिए अपलेला अडोने टनाई शिव्चत्रपति उनसा नमान नियाक होगत पन शिवुषत्रपती पन जे मदद करत होते, ती सेदकर्य समुरज की समस्य होते है, तहा थया मानाने तोकलिस होती, तुठपुंजी होती। पन तुठपुंची मदद करनारा पन कोणी तरी राजा काल खंडा मदे निर्मान जाला। मधद जरी तुटपुन्ज आसल तरी राजा समजून गेतोई कि यह शेतकरेंट्य क मधध ऑल मोल जनतेचा समस्या सूटत नसत उधरना तो 1670 साली दुषकल पड़ला त्या वलाले शिवाजी महारादानी शेतकर्यान करज दिल शेतकर्याने शेती चे आउजारे बी बिया ने खताची मदद केली तेचा नंतर पान पात सप्टेंबर 1670 साहिका पतरा नुसार एका शेतकर्याला बैल जोडी हुआ रोक रक्मी चा सुरूपात मदद कराएचे शिवाजी महाराजानी आदेश दिल शिवाजी महाराज जोड़े खुष्टी तेचे नజरे समुरिय तास्तिल कौशा систем यह Teams दिल भावाने बैरून कौनागुरून मदे दीचे आपेक्षाश टेवाएचीने। दुष्कलं पॉरूदेथ आकरमान होधेथ लुटारू इहोधेथ तोल दाड़ होधेथ गावाने सोता चीछ व्यवस्ता करावी आनी राज्याला शेत्-सरा भरावा आशीच व्यवस्ता त्या मुढे सरकारी मदद शेतखर्याला गावच अर्थकारन सुधरने सडी गावाने निमीलार करे द। पर आपन आसा मनतों की पाटिम बेचे दोन शब्द मिलना पन मुश्किल गोश्ट होती त्या मुल गावचा अर्थकारन गावा कुर्थास मर्यादी दराईला गावचा अर्थकारनाने गाव सोयंपूर्ण कस होते पाईला पन गावाचा कुटलास विकास हो शकलान पेठा वसले होते जाटिकनी मूट मूट बाजर पेठा होते तीटे जकात होती वेगवगड़ा वयापरन चा यह चा तुन जिनसी चा विक्री मदून आपलेला उत्पन्ने मिलत होता कि वा दूसरे देशान च्री सोच व्यापर चाला होते तो लियाब ते तो लिफरी जरी आपन पाईला तरी जेवड़ गावा मदे जी उद्योग धन्ते चालत आशाद ते गाउचा गर्जा भागुने पुरते आशाद गाव चा गर्जा भागुन थोड़े पर प्रामाना मदे बाहर विख्री करने सटे आसद कि दूसरे देशन मदे पाठोने सटे आसद त्यातुन देखिल काई खास गावा आपन मनतो क्यों काई खास पेठा क्यों कसबे कि वा जला आपन समुधर किनर यासनरी बंदर जानना मि आपन मरट हरेतिया साजी संसादना मनतो मनतों त्या वेघ्वेले शंसादना मने सतना मते गावा ससातो न चिंह किबतीर काप्र ठी बाहगिली जाता से या उद्योगा मदे स्रीमंत वा गरीब वरगला जा कापड़ा ची गरज लागता से क्या कापड़ाची निर्मीती करने देदा से सासवर सुपे टाकड या ठीकानि सुराज्या मदे मोठ्या प्रामाणावर कापडां 12 सु उत्पाधन करनारे हात 마र होते आणि या ठीकानावन मोठ्या प्रामाणार कापड निर्यात देकेल होता असे कोटगिरी शहदा पैठन येते साड़या दोतर फेटे रुमाल शेला इत्यादी सुरूप अतल्या रेश्मी कापड़ाची निर्मिती केली जाता से लाकुर उद्योगा साटी वसाई प्रसिद्ध होते बानका मां साटी लागनार्या शरलसोट तुलेंची आयात वसाई मदून नेमी करने ते दासे त्या बरोबर जहाजा बन्ने साटी लागनार जे लाकूड आसे, ते लाकूड पन वस्साई कल्यानी बिवंडी मदून मागोने ते दासे सातारा आनी कुलापूर या भूब आगा मदे गूल दिर्मिती चा गेवसाय मोठया प्रामाना मदे चाला दासे त्या बरोबर वेगवेगले चे कारागीर होते गावा मदे ते वेगवेगले कारागीर तेंचे वेगवेगले कसब किवा हुन्नराचा आधारे गावचा शेतीला हाद बार लावनारे वेगवेगले उद्योग धन्दे करून गावचा अर्थकारनाला हाद बार लावतासाद हाजो करागिरान सवर्ग होता तेशा मदे प्रामुक्याने सोनार, लोहार, तामबट, सुतार, चामबार, कुमभार, विनकरी, मांग, तेली, धनगर, कुम्टी, शिंपी, नावी, परिट, माली, कोडी, गवंडी, रंगरी ये जे लोग, आपन, औबकतौ अजो, बजो, आपले, लाग्ता ता अपले, घरामादै काई काम करने साथी, तक ये गवा मादै काम करने साथी, ये विंहेbir प्रहमाने गावाच्या शर्ःधी चा आतमा दे राऊंट गावाच्या परिगाच्या आतमादे राऊंट, हस्त उद्द्योग करूं, शता-ची उपजीव का करता स स embracing आनि गावाच्या हर्तकारना गार। सोताचा सहबाक देतासेद, याचा वेतरिक्त जे अठोड़ी बाजार भरतासेद, त्या अठोड़ी बाजारा मदे देखिला आनेक हस्ट व्यावसाइग आसेद, या मदे धंदेवाई गायक, त्यानांतर पतवेकरी, टालकरी, कलाल, कासार, मुर्तिकार, आसे लोग हस्त व् पाने आपले वस्तु आने आपले आपले आ कला अठोडी बाजरा मदे विकत आसाथ हे सर्वो उद्ध्यो जाती वर आधरीत आसले मुले या उद्ध्यो गान्ना गाउचा आर्थकार्णा मदे सुरक्षित्ता लाबली होती जात मांजे इते आपन तुछा आर्था आसा गये छा कि वहे सर्वो वंषय परंपार अचले को बंध्यो आर्श Woah outta यह सुरक्षित्ती बडूबर दुसरी गोश्टा आशे जाले कि गाव जे जाला ते गाव अलपसंतुष्ट जाले गरतले करया-घयर जाले कि अलूटते भी ते बोलते और जिय जाले, त्याल पसंट्उवथ जाले। गरतले सब्सक्क्राप मैं अ notre जाले जाले मला माजान बमकस्क गरतली समय करत यह यह उड़ेस करूनी रहाव जासते कष्टे कराची काई गरज नहीं यह अलप संतुष्ट वृत्ती मुळे पन काया जार कामगारांची गावा चा आर्थकारनाला मोटी खिले बसली गावा चा गरजा भागात होते हां पन गावा चा विकास सोतना होता विकास करने सथी कोनी स सोताचा गरजन चा पूरे जाउन काम करेला तयार नहीं पन त्याचा यह पूरे जाउन काई ठीकानी जला आपन कसबा मनतो कि वा पेट मनतो आठोडी बाजाराचा ठीकान मनतो त्या ठीकानी थोड़या प्रमाना मदे व्यापारी उलाधादी होता आसत गावचा पातेली यहें तया प्रहाट में कैक्म शलिडख़ेन के नहीं तेमे रिटावी नहीं को बीदवभड़ों। यह मुखुवार्टेशाओं. अंतरक तेनार, या गाव कराएंचा उपजिवी कीची साधना पुराउनारे बाजार होते, फार फार तर उपजिवी कीचा वस्तु एकाश ठीकानी उन विकरी करनारे बाजार होते, पन या कसबा क्यों पेठान मदे पन कदी एवड़ा व्यापार जाले जा आड़रत नाई, क लोग व्यापर करने उप फोल लोग ज़ने लकूषे युश्टाव करणे लोगא। लोग्स लोग देंचा घरा घर में और ब्यावर्ट रहा चे जाने दुखन पुर्चा बाजुला आसे उज़ार तेली चांबार कोश्टी शिंपी कलाल सराप सोनार यह लोग्या चे काईम धर्स पर लाई आसे आसे तानी गावा चा जा रस्त्या और बाजार बरत आसे तैंट पाधर पेठे मादे जा वस्तु विक्री लाइए तास त्या डोबल मानाने मागाश मी मंदला थास कि उपजीवी का चालोने साथी गर्चे जा असनरे वस्तु आसा उधार नारत कापड, नार, लोनी, विडेंची पाने, सुपार्य, फले, भाजय, माउस, पाधत्राने, पड़ी, लाकडी वस्तु, सोने चांदी चे दागेने, मसाले चे पअधार्त, सुगंधी द्रव्य, संदेर प्रसादानाची खरेदी विक्री साल दासे, मंजे त्या वस्तु नची विक्री होता से, जा ची गर्च शेथ कर्याला आए, कि वा ती ते रहईवास करनार रही फश्ञा ना है जा वस्तु अची गरज होत नसे कि जा वस्तु बाजारा मदे तेजी घहाँ नहीं है जा आज आपन बोगतों कि आप लेक वीघुटे तन्तरत साया बाजा देना के लेक वैगदे गुश्छी एता ती तर्म वीघुटे लेक वीघुट्र में नवीन काईना के पन त्या काड़ा मदे परस्तिती आशी होती शिव काड़ा मदे कि लोकान करेश पैसा नहीं साइसाज जेम तेम काई पैसा आसला तरी तो लोग गाटिला बांदुन टेवाएचे कदी आजार पन येल कदी शत्रु आक्रमन करेल कदी कुट दंड बर्याल लागेल माहित नाए पैसा गाटिला बांदुन टेवाएचे खर्च नहीं कराएचे बचे तानी संचे करनेचे उर्ति गावन मदे होती आपन माक्चा बागा मदे पाईला सर्व साधरनपने जो पंने विने महीं होतासे तो वस्टतु विनी में होतासे चलनजव अपरा महीं नाइ है तुम्हे तुम्हे गरज आत। एबुड रहें विक पंन्निर्मान होत नाइ की जे घावा चाए विका साला चास प्रेरना देल देश, संपन, सुझलाम, सुपलाम, होई लेवड़े पईशे गावा में उपलब्द होतील, आशा पदेदी सही अर्थाकारण नहोता। तर या जाले गोश्टी ग्रामीन अर्थाकारण कसा चालत होता। तर या आपन काई फाइदे पाइले, काई तोटे पन पाइले। फाइदे होता ग्रामीन अर्थाकारण सार्वत मोटा फाइदा होता कि गाव स्वयंपुर्ण होता। उपजीवी के चा गरजा गावा में भागत होता। कोनाला दुसरीकरे हाथ प्रसराईची गावा चा बैरजान के तोण वेगाड़ाईची गरज पड़तन होती। तोटा होता मुख्या कि फक्त उपजीवी के चाले लेवर उत्पन गावा चा आर्थाकरना तुन निर्मान होता। ट्याची पूरे जाउन जास्ती चे पईशे जी संपनाता निर्मान करने साथी निर्मान करेश होता। स्वयम पुर्ना यौठ आर्थाकार्णा है अक्टतासा वीडियू तुमाला से खुबल आते सनव्सके। के और श्यॅ कहले कोरना मैं करता। पर देखता है त्याच वर पीच्टी करता है ले उड़ा याचा मदे पोटेंशेल आया विश्या मदे कि दोन तीन चार पास पीच्टी आ एकादी मानों सर्च करू शकल सिवकालीन ग्रामीन आर्थकारन वर बन ले तरी ते वरपूर वेल जाई और विडियो बनावाए लगत पाफ्तिन कि माली का फक्त आ पन संकल बना स्पष्टा करने साथ और आ आशा है कि आत्ता जेकाई में विवेचन केले तैमने शिवकालीन ग्रामीन आर्थकारने कशा पद्धेदेन सालत होतत ते तले मुख्य गुन कुटले होते यानि मुख्य दोश कुटले होते ते आपल अंदबोटमें बादोटमें बादो शवारिंध में नक्रें पेया बीडो वासि this video सर्थ bağ प्रकॉार्स ओनियुक मएँटो करें एकाब्दीष था जबनंषी में एकाब्स सब्सक्राण ऑसिंद सिल्धार्णी पुरणको में अधिति अंदु समय साथ शेर करा आज आपन इते स्थांबुयात उद्या वेटवेत आपन दुसरे वीडियो मदे त्या वीडियो से नाव आहे शिवकालीन जमीनी चा वर्गी करने अनि वसुला करने अत्ता आपन जे पाहिला कि शेती ही गाउचा उत्पन्नाचा मुख्य स्त्रोत होता गाउचा आर् अडाबा गिटला पुर्चा भागा मूदे आपन एक कर वसुली पद्दती त्यासद स्अक्रास निर्मान जाल fancy से शेथकरैना केथी फाय तोता जाला त्या पुर्चा भागाूर सूर्वत्त निथे शेत कर आला जमेनी चे हक्क मिलाले कशा पद्धत इने कोंत्या काड़ा मदे शेतकर्यागणून जमेनी चे हक्के हेरावले गेले कशा पद्धत इने सरकर्ने जरी शेतकर्याला हक्क दिले तरी दुसरे लोकार्ने यून शेतकर्याला हाटून पहत्रा शिवकाले सदर आनी शिवकालिंग्रामीन व्यवस्ता ही शिवकाल सदरा दिल पहली मालिका भीटो एट पूर्चा वीडियों मदे जय महाराष्ट जग्दम्ब